कितनों तक दिख रहा बताओ, यहां दिख रहा है? हरे किष्णा ओम अज्ञान तिमिरंध से ज्ञान जन सलाकया चक्चरुन मिनितम येना तसमे स्री गुरुवे नमा स्री चैतन्य मनोभिष्टम स्थापितम येना भूतले स्वयम रूपकदा महियं दधाति स्वपदांतिकं वंदेहं स्री गुरो स्री उता पदकमलं स्री गुरु नुवेष्णवाम्ष्च स्री रूपम सागरजातं सागनरगुनातान वितं तमसजीवं साव द्वयतम साव दूतम परिजना सहितम क्रिष्ण चैतन्य देवं स्री राधा क्रिष्ण पादान सागन ललिता स्री विशाखान विताम्ष्च नमा उम्विष्ण पादाय क्रिष्ण प्रिष्टाय भूतले स्री मते भक्ति वेदानत स्वामिनिति नामिने नमस्ते सालस्वतिए देवे गोरवानि प्रचारिने निर्विशेश शुन्यवाधि पाश्चात देश अतारिने श्री कृष्णा चैतन्या प्रभु नित्या नंदा श्रीय द्वाइता गदाधर शिवास आदी गोर भक्त वृंदा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम राम रामो रामो हरे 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 किष्णा आप सब भक्तों का और सभी सुनने वालों का और सभी आलोचुकों का भी हम स्वागत करते हैं और हम तो सत्य के साथ जुड़े हैं और यह सत्य जो है सनातन स्थिती से निकल रहा है जो ना सनातनिस्तिति जो वेदों में जो उद्भासी थे जो प्रकासी थे जो प्रकटी थे उस सत्य को भागवत में हम खोज रहे हैं भागवत पूरा सत्य से भरा है और भागवत से जो सत्य उद्गार हो रहा है उसको हम भागवत के स्रिंखलाओं में भागवत के स्रिंखला को के बारे में बताया जा रहा है तो हम यहां से चालू होते हैं अब आप इसको ऐसे लिखिए यह इसको ऐसे लिखिए हम इसको प्रिफर करेंगे 24 गुरु यह हमारा सिर्सक है थोड़ा थोड़ा देवनागरी सीख लिजी हमारे जो एस तक के जो लोग है उन लोगों ने तो सीखा हुआ है लेकिन जो अब जो इसकूलों में जा रहे हैं जहां पर फादर और नन आ टीचिंग टो पुरह पूरा जो है इसक्रिप्ट उनको फॉर फॉरेंड माइंड बना दे रहे हैं चौवईस गुरुों की कहानी सुना रहे हैं प्रकिर्टी के चौवईस गुरु और यह जो क्लासे बहुत रिवोलिस्ट नरी है क्रानिकारी क्लास है बहुत तो अगर आप ठंडे दिल वाले हैं तो दूर रहे हैं अगर आप गरम खुन वाले हैं तो बने रहे हैं क्रांती है क्रांती है क्रांती देखिए जब जब भारत में अंग्रेज लोग आए और अंग्रेजों नहीं आके देखा कि भारत की कमजोरी और भारत का स्ट्रेंथ क्या तो पूरे भारत में लोगों ने सर्च किया और सर्च करने के बाद भारत में एक बहुत स्ट्रॉंग चीज पाया और वो स्ट्रॉंग चीज उन्हों देखा कि इसमें एक गुरू का आश्रम होता है जहां पे बच्चा जाके पढ़ाई करता है और ना फी लगता है ना पैसा यह फिरी में पढ़ाता है अब जब गुरु इसको फिरी में पढ़ाता है तो बन जाता है निस्वार्थ और निस्वार्थ बनने से एक अजीब सी चीज प्रकट होती है जिसको कहते हैं प्रेड़ना यह जो गुरु होते हैं गुरु और निस्वार्थ गुरु जब हो जाता है तो निस्वार्थ गुरु देता है एक चीज का जन्म होता है जिसको कहते हैं प्रेड़ना प्रेड़ना का जन्म होता है इंस्परेशन किस चीज की सरनागती की सरनागती का भाव आता है और जब सरनागती आता है तो वेक्ति जो जीवन भर उस फिलोसपी से चिपका रहता है उस तत्व से चिपका रहता है उस समरपन को बनाये रखता है और इसी कारण से क्या देखा उन्होंने कि भारत में कोई डावोर्ज नहीं होता जब अंग्रेज आये थे तब तो यह सुनने कोई नहीं था और तब भी हुआ इसे थे जैसे आज है आज पर ज़्यादा लुच्छे हुए लेकिन पहले भी कम नहीं थे तो अगर आपको यह सब्द ज्यादा स्ट्रॉंग लग रहे हैं लेकिन यह इससे अच्छा मुझे और कोई सब्द मिला नहीं अगर आपको मिले तो बताईएगा तो जब यह सरनागती नहीं है तो परिवारत जीवन में भी यूज एड थो रहता है पती-पत्नी साथ में आए अंग्रजा ने उनके उनके उस्टायल को देखा था और उस दोनों को मिट्मेंट बहुत कम है कमिट्मेंट कम है तो उस कम कमिट्मेंट को ब्रेक करना बड़ा ला चीज है कि भी जिमयदारी और निभाना यह उसका पेला सब्सक्ति है कि रिश्टों को निभाया जा सकता है कर सब्सक्राइब कि अगर्म का शर्नाचटी नहीं है तो आप और इसते निवाना आपका बड़ा कठीन है अब क्या हुआ अगर आप एक टिपिकल कॉर्परेट वर्ल देखेंगे जो पाश्चा जगत अंग्रेजों के हिसाब से बना हुआ देखेंगे आपको यह दिखेंगे कि आदमी अपने कंपनी में भी लॉयल नहीं पैसा ज्यादा म इसे अग्रेजों के से भारत के इस सिख्शा वैवस्थां को पहले निकालना पड़ेगा यह जो नभारत की शिक्षा वैश्टानी को निकालना पड़े जो पढ़ने लगे एंग्रेजी सिछ्छा परनाली में उसका रिजल्ट उनको देखके वो लोग बड़े खुश थे एंग्रेज बड़े खुश थे उस रिजल्ट को देखके कि जो भी हमारे एंग्रेजी सिछ्छा परनाली में पढ़ने लगा वो भारतिये वेदों के परती सास् और अंग्रेज बनने का मतलब है चरीतर में उतार, वह चरीतर नहीं बजेगा जो पहले था चरीतर और कमिट्मेंट निभाना जांते ने, सर नागती जांते ने, पिरेणा न जांते ने, क्योंकि निस्वार्थ वेक्थि उनको मिलाने हमको तो जो भी दोस्त मिले बेवफा मिले इसका कुछ इंग्लीज वर्जन बनाना पड़ेगा तो यह इनको जो भी लोग मिले सब स्वार्थी मिले लेकिन हमारे भारतिय परंपरा में निस्वार्थ लोगों का बड़ा बोलबाला रहा है अइसे सादूर है जो एकदम निस्वार्थ भाव से सेवा करते हैं और इसलिए एक ऐसे प्रणाली को इलोग गुरु लोग चला पाए गाउं गाउं में गुरुकुल चला पाए आज भारक में छेला गाउं हैं तो क्या छेला गुरुकुल हैं मेरा सवाल है पहले एक गाउं में चार पाँच गुरुकुल हुआ करते हैं एक गाउं में 30-40 लाख गुरुकुल थे अंग्रोजों को जमाने में जितने गाउं थे उतने से एक एक गाउं में पाँच पाँच गुरुकुल हुआ करते थे हर गाउं में एक गुरु का आस्रम है दुसरे वह बिद्या की नदी बेहा करती थी, जहां पे हर वेक्ति जो है परविण होता था, कुलीन होता था, संसकारी होता था, हर वेक्ति में कुछ सेवाभाव होता था, वो भारत कहां गया, सिक्षा परनाली ने उसको खाया. आदुनिक सिक्षा प्रणाली ने उस गरिमा में भारत को खाके खतम कर दिया और जब वो खतम हुआ तो इन लोगों ने अपना अल्टेरिनेटिव एजिक्वेशन सिस्टम बनाया आंगल सिक्षा प्रणाली को उनों ने चलाया और उस आंगल सिक्षा प्रणाली में चरितर का कहीं कोई स्थान नहीं, कहीं से कोई स्थान नहीं, गुरु कुल में सबसे पहला चीज उठो और गुरु के पैर चुओ, क्या स्कूलों में ये सिस्टम है, टीचर को कोई रिस्पेट देने के लिए कोई सब्द, नहीं, गुड मार्निंग टीचर, दोस्त को जैसा बोलता है, एक दोस्त के इजट हो गया और आप तो वो भी नेरा धिरे दिरे ओस चीज पूरा ही खतम होके वाइप आउट हो गया तो यह उतर गया अब इसमें क्या हो गया चरित्र आप एक्सपेक्ट ने कर सकते लोगों से फिर आप सुचेंगे क्या दिक्कत है चरित्र नहीं रहेगा तो क्या दिक्कत है अगर हमारा बच्चा ड्रक्स लेता है और लड़कियों के साथ ऐसमोच करता है क्या दिक्कत है अगर आपका बेटा को तकलीफ है हमें कोई दिक्कत नहीं लेकिन आपका बेटा जब ड्रस लेके किसी और का खून करेगा और जब वो किसी और की बेटी के साथ बवाल मचाएगा तो उसको जो दिक्कत हो और ऑपने बेटे को नरक में डालना चाहते हैं तो डालिए बेसक और KoscGA मुण डाली समाच को नरक मत बनाइई ब कि इसलिए यह सिक्षिन हाफिक है बहुत बड़ा ज़ो के चल रहे तो हरे किसह नट को हरे किस्ट्रे किसना किसना श्राहरे तो सबस्द्रेंद जो इंगलिस सिस्टेम है इंगलिस एडूकेशन सिस्टम उसका देख़े क्या सिस्टेम कर उसमें क्या चीज़े आँ थोरिटी सबोरिनुट मोड पर कि यह आपको समझना पड़ेगा अंग्रेजियों का सिस्टम बना था लोगों से खटवाने के लिए काम कराने के लिए हुकुम साही चलाने के लिए दिमाग मत चलाओ जो बोला गया सो करो कहीं भी आप यह सुनते हैं जो बोला गया सो करो मतलब वो अंग्रेज का बच्चा है वो अंग्रेज का बच्चा है अंग्रेज की पूछ उसके अंदर उसके दिमाग में घुसी पड़ी है और वो हमारे देश के लिए जहर है इस वेक्ति को सबसे पहले पकड़ना चाहिए उ जो बोला गया सो करो जास फालो वाट ऑठार टेज थे फालो दा अथारिटी अथार्टी का फाला करो यह जो अथार्टी अथार्टी बोलते हैं यह सब के सब इस अंग्रेजी एजुकेशन सिस्टम की पूछ उनके दिमाग में घुसी है अंग्रेज चले गया दूम कभडे प्रणिंग पड़ने गया है यह ना कि अग्रेज पड़े का जार साल में जान उसको आलक्सी यह कोडिंग देना पड़ता है तो चार साल क्या गरा ता कहां चिल रहा था है किसले किस लिए तो कॉलिए और गोली खिल रहा था क्या बोलते है बच्चों की अंटा किसी में नोबडी हैस दथिंकिंग क्योंकि उन्होंने सिस्टम ऐसा बनाया है 15 साल आपको ऐसा पढ़ाया है कि इंडिपेडिनेंट सोचने के आपको छमता दिया ही नहीं किसी नहीं अपना दिमाग लगाने का ताकत ही नहीं निकाला आपने कभी कभी उसको एक्सराइज करके बड़ाया ही नहीं तो कैसे बड़ेगा क्योंकि बच्च्मन में आपके स्कूलों में ऐसा है जो लिखा है तो पढ़ो और फॉलो करो जो लिखा है फॉलो करो जो बॉल्लॉ करो यह जो सिस्टम हमारे खून में घुश चुका है और हम अपना सोच से ही हट गये हम अपने ही आप समझे कितना बड़ा धोका हुआ है पूरे मानो जाती के साथ इस एजुकेशन सिस्टेम के द्वारा आप अपने ही नहीं रहे गए अब आपको अपना ही सोच ही नहीं रहे गए आपके पास में आप खुद का सोच ही नहीं पा रहे हैं सोचिए ज़र इस बात को गैराई स सोचिये में क्या बोल रहा हूं तो जब आप सोच ही नहीं पा रहे हैं कि क्या चीज हुआ है इसका मतलब authority वाले लोग है शोचने वाले लोग नहीं या तो फिर जो बहुती ही UM या थो पर दिया को सोचने वाले लूगों को कोई पोस्ट नहीं निया उनको आंधोंग ने गधार कर दिया था जैसे कि सुभास चंदर बोस हुए, खुदिराम बोस हुए, जैसे कि अपने बीर भगत सिंग हुए, ये सब लोगों को गदार गोसित कर दिया, और जितने चापलों स्थन को राय बहादूर, सिंग बहादूर, ये बहादूर, वो बहादूर, तो प्याज बहादूर लसुन बहादूर बना के उन्होंने घोसित करके घुमा रहा थी आथोरिटी और सबॉडिनेशन की बात हो रही थी तो आथोरिटी और सबॉडिनेशन इतना डीप चला गया है कि आदमी का थिंकिंग पावर जो ही इंडिपेंडेंस खतम हो गया लोगो आपको अपने पियर भए क्वड़ा होने से लोगदेा रहा है आफ देखिए कितना बड़ा आपका आपके सवाटन्त्र आपकी सवतन्तरता के साथ किता बड़ा हड़कमम कभजा हुआ आप पसके लिब से सुने हमारा आभी कभी से सब्सक्राइब कर लिए और उसमें आप जाके अगर आप देखेंगे गुरुकुल के उपर मैंने लेक्चर दिया है कि बीना किसी खर्चे के आप गुरुकुल चालू कर सकते हैं बीना किसी डिपेंडेंस है और करीब 18-20 साल तक हम भी पूना मंदिर में थे और ऐसा ही सोचते अगर हम कहीं जाके कुछ करना चाहें तो कुछ नहीं हो सकता है कि इंडिपेंडेंडेंट सोचने का ताकत ही खतम था ऐसा प्रोड़क्ट होने के गार लेकिन जब हम आये और जब चालू किये तो देखे आरे सब कुछ तो हो रहा है क्या काम रुका है धरती चनाज उगा र रुपया उसमें एवरेज खर्चा चला जाता है एक गाय के पीछे और हमारे पास 30-30 गाय है और हम देख रहे हैं कि कुछ नहीं गाय चरके आती है सामको बच्चा भी दूद्ध पी लेता है हम भी दूद्ध पी लेते हैं कहीं से कुछ खर्चा तो दिखने रहा है फिर आप उतरिएगा एक एक करके चीज़े आपके खुलती जाएगी लेकिन वह घटसी नहीं दिया किसी को कि आप उतर के ट्राइ करो लोग घबराते हैं घबराते हैं कि हम उतरेंगे तो क्या होगा और उस घबराने का रेजन आप नहीं है जब आपको उठाना था एजूकेश झ्लाती चला गया है जैसे होता नस चोटा हाती उसको लोहे के छेंट खींट म्रणां सब स्वर्ड़े जयो जयूता है जैसे आप destin और संब्क करता है व् लेकिन अगर बड़े हाथी को लग रहा है कि अभी वह लोहे की चेन पड़ी हुए है और यह जो बड़े हाथी में सोनिक जो चेन का जो भरम पैदा करके रखा गया है वो है इंग्लिस एजुकेशन सिस्टम है जो बड़े हाथी को भी छोटे हाथी की ताकत बना के बता के रखे बैठा है आपको खूद का इंडिपेंडिन सोच देता नहीं है और इसलिए अंग्रेजों ने क्या किया हर जगे स्कूले खोलके पूरा एजुकेशन सिस्टम को लिया और क्यों लोग आएंगे उस एजुकेशन सिस्टम में सारे अंग्रेजों के जॉब उनी को मिलेंगे सरकारी जॉब उनको ही मिलेंगे जो उस एजुकेशन सिस्टम से निकलें गुरु को अलोगालों से नहीं मिलेंगे ठीक है और उपर से फिर उन्होंने उसको क्रिटिसाइज करना चालू कि अवेदों को इस तरह से मिलाजुला के धोस्त करके गुरुकुलों को पूरे भारत से बंद करवा दिया गया और इसलिए आज भारत ही नहीं पूरे विश्व की हालत है खाली भारत की हालत खराब नहीं है यह ऑथरिटी सब और नेशन जो है पूरे दुनिया मे जरूत है मैं कहता हूँ पाकिस्तान में भी गुरुकुल खुलने चाहिए अफगानिस्तान में भी खुलने चाहिए इरान इराक सौदी सब जगव खुलने चाहिए क्योंकि सब की सोच इंग्लिस अंग्रेजों ने खराब कर दी है और मैं कहता हूँ आप लोग खोलिए जह एनपने को सकती है ना यह बढलता है इसको समय लगता है यह कोई पूछ बटन टेक्ली नीए कि आपने आज चा दिया और क्ल व एटीक बाटने को बिंगे में और उसको साथ रहके 8-10 साल-12 साल जब पूरा अपना सोच के खड़ा हुआ वेक्थी होता है और इस लिए इसके उपर एक कि बहुत बार लोग अपने दिल की बात को एक्सप्रेस तक नहीं करते हैं कि अगर मैं एक्सप्रेस करूंगा और यह जैसा बोला गया विशा करने से वह आदमी का जो क्रियेटिविटी है उसको खतम कर दिया जाते हैं जो पहले लोहार लोग करते थे लोहा को बेंड करते थे आज के इंजिनियर लोग पास होने के बाद उतना बेंड करने अभी उनको नहीं आता और अपने आपको इंजिनियर कहते है एक बार आयाटी बॉंबे में क्लास हो रहा था और वहां पर उनको एक लोहा को गलाना था त तो उन्हों ने एक काउं के लोहर को बुला था आयाटी बॉंबे के बात हो और वो बुला रहे थे और वो गोविंद प्रभू जो है चोपाटी में वो कहानी कह रहे थे तो वो आयाटी में जाते रहते हैं और डॉक्टर गनेश रामकृष्णन है वह वहीं पर प्रोफेशन ह तो यह लोग कहते हैं कि वहां के स्टोरीज को आप सुनेंगे वह लोहार जो आया उसने देखा कि लोगों ने क्या कि एक पंखा लगाया हुआ है हावा देनी के लिए और पंखेस लोग बॉला इससे कभी नहीं गलेगा यह जो आग है यह मरा हुआ है तो बोले अच्छा मत का दोखनी होता है वह दोखनी लेके आये और उसने हवा दिया वह गल गया वह बोला उन्चास प्रकार का आग होता है 49 टाइपस ऑफ फायर गाओं का अनपड़ लोहार बोल रहा है तो इसका मतलब है कि वेदिक समय में एक लोहार को भी इतना ग्यान था प्रेटिकल नॉलेज आज आया टी के लोगों को भी कहा है मेकानिकल इंजिनियर इन लेकिन गाड़ी देखेगा तो कुछ नहीं कर पाया कोई वीरले होते हैं सो में कोई एक होता होगा जिसको कि प्रेटिकल नॉलेज भी होता हो बाकी सब तो किताबी कीड़े होतें बस पापा के कलिक थे, वो एक किसी IIT से पास आउट थे, IIT कहड़कूर के पास आउट थे, मेकेनिकल इंजिनियर थे, उनका पोस्टिंग हुआ था, और गाडी का फैन वेल्ट तूट गया था, ड्राइवर नहीं के बोला, सर, फैन वेल्ट तूट गया, तो इंजिनियर साब ने तो अब आते हैं कि हमने इतना बड़ा explanation क्यों दिया, एक background है हमारे आज के कहानी के लिए, इसलिए, यह जो authority subordination को तोड़ना है, अगर, तो हमको ऐसा system निकालना होगा, जहां पर आदमी खुद का गुरू बने, हाँ भाई, आपको खुद का गुरू बनना है, तो यह सोच के कई बार जो भक्त लोग है, वो लोग बड़ा साइनिक दिश्चे देख, खुद का गुरू बनना है, हमेने तो सुनाता है, हमको एक गुरू चाहिए, आज सुनिए कि आपको खुद का गुरू बनना है, और कृष्न कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, और यह भागवत है का यह उनीस और विस लोग है, ग्यारवास कंद, सातवा अध्या है, और उनीस वास लोग है, यह ऐसे लिखिये, और फ्रसल्सकृत हो जाए, श्री भगवान वाच्चा, संसार में जो मनुष्य हैं ये जगत क्या है इसमें क्या हो रहा है इद्यादी बातों का विचार करने में निपुण है वेचित में भरी हुए असुब वासनाव से अपने आपको स्वेम अपनी विवेक सक्ति सही प्राया बचा लेते हैं भगवान कहा रहे हैं कि हर विक्ति को अपना समझ है अगर अपना समझ नहीं होता है ना तो हर वादमी को अंदर से क्यों एक कंसाइन्स आता हर विक्ति को परमात्मा अलग-अलग क्यों है अगर हर चीज आपको पूछ नहीं पड़ेगा तो परमात्मा सब को क्यों दिया गया भगवान कह रहे हैं कि अपनी समझ से ही आप प्राय अपनी वासनाओं को दूर कर सकते हैं प्राय है लोग अपनी गलत चीज़ों को दबा सकते हैं थोड़ा सा अपना सा सेंस करेगा कि ये गलत है ये नसा है नहीं करना चाहिए थोड़ा सेंस रहेगा तो प्राय है वोग ऐसा नहीं कि दुनिया में सब लोग नसेड़ी है अभी भी नसेडियों के जंक्या बाकियों से कम है ओना ऐसा नहीं कि 50% से जादा नसेड़ी हो गए है शंसार है नसा करने वाले L dois 50% से कम है नसा nerई करने वाले है तो अब ये सवाल आता है तो भगवान कहते हैं आगले स्लोक में आत्मनों गुरूरात्मईवा पूरुसस्या विसेशतह यत प्रतक्ष्यानुमाना भ्याम स्रेयोसावनुविंदिते समस्त्र पानियों का विसेश कर मनुस का आत्मा अपने हित और अहित का उपदेशक गुरू है क्योंकि मनुस अपने प्रतेक्ष्यानुमान के द्वारा अपने हित अहित का निर्णे करने में पूर्णता समर्त है कह रहे हैं कि आपका गुरु जो है आपको जो बचाने वाला विक्ति है वो आप खुद हो आपका गुरु आप खुद हो अगर आप खुद के गुरु हो आपके गुरु खुद हो आप बोलेंगे यह कैसी बात है आदमी खुद का गुरु कैसे बन सकता है कहने का मतलब बहुत कह रहा है देखिए कि इटाते है कहने का मतलब है कि अगर आप आपका आत्मा ही आपका गुरु है मतलब आप ही अपने गुरु हो तो क्या होगा कहने का मतलब आप सीखने के लिए तयार हो आप अपने अनुभवों से सीख रहे हो आप सीखने के लिए तयार आप किसी चीज को सीखने के लिए तयार हो तो आप अपने आसपास नजर घुमाओगे सीखने के लिए आपको 50 चीजे मिल जाएंगे और अगर आप सीखने के लिए तयार नहीं हो तो आपको कोई सिखाने वाला भी मिल जाए तो आपको कोई सिखाने सकते हैं जब तक आप अपनी मदद नहीं करना चाहते हैं तब तक कोई आपकी मदद नहीं कर सकता है में बंधूर आत्मने loop कभी कभी आपका बंदू और आपका दृस्मनों सकता है इसको यूज करते हैं जैसे आप अपने आपको मोड़ करना चाहते हो आपसे बड़ा आपका दुश्मन कोई नहीं और आपसे बड़ा आपका मित्र भी कोई नहीं तो भागवान भागोत के पहले स्कंद के दूसरे स्लोक में कहा गया है ग्रिष्ट एवात्मनिस्वरे जब आत्मा देखता है कि मैं कंट्रोल में हूं एक दुनिया के कौने मैं हूं तब जाके मुक्त होता है अब आप बोलेंगे यह तो और भी बड़ा बादि बात बोल रहे हैं दुनिया मेरे कंट्रोल में कैसे हो गया तो कोई सोचा है कि दुनिन सजर्म से और वह कर्म किस Bear और इसे didn't do simplistic ऊपने इच्छा से कि आपको दिखा रहा है जैसे बिबाद संसार इंद किया है फ्र्म से स्चर्म का 얼?' और आपको अगर मुख्ष होना है तो आपको यह निश्चच करना पड़े future कि मुझे मुख्ष होना है जैसे कि आगर आप सुबह उठते हैं तो बरस्त आपको खुद करना होता है नहाना खुद होता है को दूसरा पानी तो डालता नहीं है तो इसलिए जैसे ही आप अपने आपको controller समझते हैं आपके life का controller की मेरे Life का सब कुछ मेरे तो जब आप उस तरह से करते हैं तो जाके आप जो हैं अपने जीवन को सही रास्ते पर बढ़ा सकते नहीं तो किसी और के मदद से आपका कोई वैलू नहीं हो सकता है वैलू अडिसी नहीं जब तक आप सीखना नाइशा है अगर कुए में कोई गिर गया है रसी आप फेकिएगा जब तो खूद ना पकड़ रसी को इसको निकाल नहीं सकता है जब तो इसी को प्रलाद महराज एक बढ़ियां स्लोक में कहते हैं क्या रहे है कि जो मती है क्रिष्ण में भगवान में मुक्ष की कि जो मती है वो तब तक नहीं लगे सकती जब तक दूसरे बताएं आप खुद लगाएं से भी नहीं जब तक आप अपना वृत नहीं छोड़ते हो जब तक आप खुद से डिसाइड करके अपने आपको उस इंजॉयमेंट टिंडिंसी को छोड़ते नहीं हो तब तक आपको कोई मदद नहीं कर सकते भगवान भी आपको मदद नहीं करेंगे आगे फिर लोग बोलते नहीं नहीं जब भगवान हमको बोलेंगे जब प्रबू चाहेंगे तभी होगा नहीं तो नहीं होगा प्रभू तो कही रहे हैं मनुस्य बने गया मतलब कह दिया हुना अब उसके बाद भी आप नहीं कह रहे हो कि अब और कोई बुलावा आएगा अब और कोई बुलावा नहीं आने वारा अब आप अपना बुलावा जो है देख लिए शास्तर के इसाब से आगे बढ़िए इंडिपेंड है कि मेरे लाइफ में इसने प्रॉब्लम किया उसने प्रॉब्लम किया उसने किया और वो भी कर रहा है यह सब लोग कर रहे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं कर आपके लाइफ में आपके लाइफ के सारे प्रॉब्लम आपके कंट्रोल में हैं आप कंट्रोल में हैं आपने उसको जब तक आप सिखना नहीं चालू करोगे दूसरे की इंस्ट्रक्शन से कोई वैल्यू नहीं है, सिखने के लिए आप जब तक तैयार नहीं होते हो, आपको कोई भी गुरू मदद नहीं कर सकता, फिर आपको गुरू क्यों चाहिए एक्स्टरनल के लिए, कि देखो मैं भी एक रिलीजिस आदमी हूँ, मैं भी टिका लगाता हूँ, मैं भी कपड़े पहनता हूँ, मैं भी दोती पहन लेता हूँ, मैं भी दानवपुन्य करता हूँ, ये नाम कमाने के लिए आपको गुरू चाहिए, मतलब आपको निकलना नहीं है, मोक्ष का रास्ता नहीं चाहिए आ और यही 24 गुरू इसमें सिखाएंगे, एक के बाद, एक के बाद, एक, जो हम कल से लेंगे, हमने तो आज सेशन वन में सोचा था, हम 24 गुरू को स्टार्ट करेंगे, लेकिन हमको लगा कि यह जो बैगराउंड समझना बहुत जरूरी है, कि 24 गुरू कैसे गुरू बने और हम गुरू कैसे बन जाएंगे भाई, खुद से ही, हमको कोई गुरू नहीं, खुद से हम गुरू बन सकते हैं, कैसे बन सकते हैं खुद के गुरू, जब तक आप खुद के गुरू नहीं बनिएगा, कोई गुरू आपको मदद नहीं कर सकते हैं, कोई नहीं, भगवान कहते है नई गीता में जब तक आदमी खुद चठे अधियाओं पांचोंश लोप में कहते हैं, कि जब तक अपने मन को कोई खुद से से कंटूल नहीं करता है, कोई दूसरा के पंट्रोण नहीं कर देगा, जब तक आप खुद से नहीं सरनागति आनाचाहते हैं, कोई दुसरा सर्मागति नहीं कर देगा इसलिए नियम यह है कि आप आपके जिन्दगी के जीनदरी नम अगर अगर आपको समात से शीखना है तो हम आगे कल देखाएंगे कि क्या क्या सीख सकते हैं कि क्योंकि हमने आज का सेशन जो है बस इसका बैग्राउंड एक्स्प्रेंड कि आपको अब हम फोर्ग्राउंड में उत्रेंगे और सारे गुरुवों को एक्स्प्रेंड करते जाएंगे बहुत-बहुत धन्यवाद आपका अगर प्रश्न होगा तो आप दीजेगा प्रश् शिल्परभपार